राहुल की आवाज के सामने झुकी BJP सरकार। lateral entry यानी नौकरशाहों में भर्ती को लेकर राहुल गांधी ने मुद्दा उठाया था। सहयोगी दलों ने भी आरक्षण की अनदेखी का आरोप लगाया था। राहुल गांधी ने कहा था, बहुजनों से आरक्षण छीनने की यह है साजिश, यह है भाजपा के बदनुमा राम-राज्य का चेहरा। BJP सरकार झुकी। राहुल गांधी ने सरकार के इस यू टर्न को बताया बड़ी जीत। राहुल गांधी का बयान आपके स्क्रीन पर। संविधान और आरक्षण व्यवस्था की हम हर कीमत पर रक्षा करेंगे। भाजपा की lateralentry जैसी साजिशों को हम हर हाल में नाकाम करके दिखाएँगे। मैं एक बार फिर कह रहा हूँ, 50% आरक्षण सीमा को तोड़कर हम जातिगत गिनती के आधार पर सामाजिक न्याय सुनिश्चित करेंगे। जय हिंद।
क्या भारतीय जनता पार्टी की आरक्षण विरोधी सोच उसके सहयोगी दलों के लिए एक मुश्किल का सबब बन रही है? क्या BJP के सहयोगी दल ये मानते हैं कि BJP की सोच आरक्षण विरोधी है? आज मैं ये बात आपके सामने क्यों कर रहा हूँ, इसकी चर्चा क्यों कर रहा हूँ दोस्तों, इस पर आपको गौर करना पड़ेगा। स्वागत है आपका न्यूज़ क्लिक के शो NewsChakra में।
वो नहीं चाहते कि तू खबर की तह तक पहुँच, क्योंकि खबरों की इन्हीं गहराइयों में छिपा है राजनीति का असली खेल। NewsChakra, खबर की गहराइयों को टटोलता।
आज ये मुद्दा बहुत गंभीर हो गया है दोस्तों, और ये क्यों गंभीर हुआ है उसके लिए मैं आपका ध्यान खींचना चाहूँगा जनता दल यूनाइटेड के नेता केसी त्यागी के इस बयान की तरफ, जिसमें वो सीधी चुनौती भारतीय जनता पार्टी को दे रहे हैं, और वो भी राहुल गांधी के नाम पर। केसी त्यागी क्या कहते हैं? जो NDA विरोधी हैं वो lateralentry के विज्ञापन का दुरुपयोग करेंगे, इससे राहुल गांधी पिछड़ों के चैंपियन बन जाएँगे। हमें विपक्ष के हाथ में हथियार नहीं पकड़ाना है। मुद्दा क्या है दोस्तों? मुद्दा है lateralentry का। सरल शब्दों में कहा जाए तो नौकरशाही में सरकार अपने मन से लोगों का प्रवेश करवाती है उनकी काबिलियत के हिसाब से या उनके एक्सपर्टीज के हिसाब से। मगर हो क्या रहा है? lateralentry के नाम पर तमाम जो बड़े-बड़े पदों पर सिर्फ वो लोग बैठ रहे हैं जो भारतीय जनता पार्टी की सोच से इत्तेफाक रखते हैं या फिर आरएसएस के करीबी हैं। lateralentry का यह मजाक बनाया जा रहा है। और सबसे बड़ी बात, जिस बात का जिक्र केसी त्यागी कर रहे हैं या फिर चिराग पासवान भी कर रहे हैं, सबसे बड़ी बात इसमें कहीं ना कहीं आरक्षण की अनदेखी की जा रही है।
क्योंकि एक सरकारी नीति है दोस्तों जिसका नाम है 13 पॉइंट रोस्टर। उसमें साफ तौर पर लिखा गया है कि जब आप बड़े-बड़े सरकारी पदों पर लोगों की भर्ती करेंगे तो उसमें आरक्षण की अनदेखी नहीं हो सकती। 13 पॉइंट रोस्टर के हिसाब से लोगों की भर्ती होगी। और इस वक्त मुद्दा क्यों ज्वलंत हो गया है? मुद्दा इसलिए ज्वलंत हो गया है क्योंकि इसी शनिवार को सरकार एक विज्ञापन जारी करती है 45 भर्तियों का, जिसमें 10 संयुक्त सचिव यानी ज्वाइंट सेक्रेटरी और 35 डेप्यूटी सेक्रेटरीज। और इस विज्ञापन में कहीं पर भी आरक्षण का जिक्र नहीं था। और जैसे ही विज्ञापन आता है, जनता दल यूनाइटेड और चिराग पासवान दोनों इसका विरोध करने लगते हैं। वो ये कहने लगते हैं कि इसमें आरक्षण की अनदेखी हुई है। केसी त्यागी तो ये तक कहते हैं कि सालों से दलित वंचित दबे पड़े हैं और अगर हम आरक्षण पर वार करेंगे तो कहीं ना कहीं हम उनके साथ अन्याय करेंगे। और सबसे बड़ी बात, उन्होंने यह तक कह दिया कि राहुल गांधी पिछड़ों के चैंपियन बन जाएँगे। केसी त्यागी कहीं ना कहीं यह बात जानते हैं कि पिछले कुछ अरसे से राहुल गांधी लगातार जातीय जनगणना का मुद्दा उठाते रहे हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर प्रहार करते रहे हैं और उनकी बातों का तर्कपूर्ण जवाब देने के बजाय उनके जो नेता हैं, उनके मंत्री, उनके सांसद राहुल गांधी पर हमला बोलते हैं। मसलन याद कीजिए, जातीय जनगणना पर राहुल गांधी ने जो बार-बार अपनी अलग-अलग सभाओं में मुद्दा उठाया था, एक बार किस तरह से सीधी चुनौती प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को दी थी, सुनिए।
मैं कह रहा हूँ कास्ट सेंसस, जाति जनगणना एक्सरे है। आदिवासी वर्ग को चोट लग रही है, ओबीसी वर्ग को चोट लग रही है, दलित वर्ग को चोट लग रही है, चलो पता लगा लेते हैं, एक्सरे कर लेते हैं, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा, साफ हो जाएगा पूरा। अब मैं नरेंद्र मोदी को चैलेंज दिया, मोदी जी आप प्रधानमंत्री हो, देश का एक्सरे करा दो। कांग्रेस पार्टी ने जाति जनगणना की थी, उसका जो डेटा है मध्य प्रदेश की जनता के सामने, ओबीसी युवाओं के सामने रख दो।
जब सदन के अंदर राहुल गांधी जातीय जनगणना का मुद्दा उठाते हैं, तब याद कीजिएगा किस तरह से अनुराग ठाकुर ने उन पर हमला बोला था कि जिनकी जाति का नहीं पता वो जातीय जनगणना की बात कर रहे हैं। सुनिए अनुराग ने क्या कहा था।
तो ओबीसी की बात, जनगणना की बात बहुत की जाती है।
माननीय सभापति माननीय सभापति जी, माननीय सभापति जी, जिसकी जात का पता नहीं वो गणना की बात करता है।
और फिर भाजपा की नई नई सांसद, जो सांसद कम ट्रोल ज्यादा हैं, उन्होंने ये तस्वीर वायरल की थी अपने Instagram के जरिए, जिसमें राहुल गांधी की ये फोटोशॉप तस्वीर पेश की गई थी और उसमें यह भी लिखा हुआ था कि जिनकी अपनी जाति का नहीं पता वो जातीय जनगणना की बात कर रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी एक के बाद एक, एक के बाद एक गलती कर रही है। एक तरफ lateralentry को लेकर इश्तिहार दिया जाता है और उसमें कहीं पर भी आरक्षण का जिक्र नहीं है। नतीजा, आपके अपने सहयोगी दल उस पर हमला बोलते हैं। lateralentry पर राहुल गांधी ने सरकार पर दोहरा प्रहार किया था और पहला प्रहार यह कहते हुए कि कहीं ना कहीं यह बताता है कि भाजपा का राम-राज्य क्या है और इस राम-राज्य में बहुजनों के लिए आरक्षण की कोई व्यवस्था नहीं है। अंग्रेजी में उनका बयान आपकी स्क्रीन पर, lateral entry is an attack on Dalits, OBCs and Adivasis. वो आगे कहते हैं, BJP's distorted version of Ram Rajya seeks to destroy the constitution and snatch reservations from Bahujans. यहां पर राहुल गांधी साफ तौर पर कह रहे हैं कि भाजपा के इस राम-राज्य में बहुजनों से आरक्षण का प्रावधान छीना जा रहा है। उन्होंने बाकायदा एक लंबा चौड़ा बयान भी दिया था और इस लंबे चौड़े बयान के जरिए न सिर्फ उन्होंने lateralentry का जिक्र किया था, बल्कि इसी के जरिए उन्होंने अडानी विवाद पर माधवी बुच प्रकरण का भी जिक्र किया। यानी कि एक बयान में उन्होंने आरएसएस, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, lateralentry और अडानी का जिक्र कर दिया। क्या कहा था राहुल गांधी ने आपके स्क्रीन पर? राहुल गांधी कहते हैं, नरेंद्र मोदी संघ लोक सेवा आयोग की जगह राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के जरिए लोक सेवकों की भर्ती कर संविधान पर हमला कर रहे हैं। केंद्र सरकार के विभिन्न मंत्रालयों में महत्वपूर्ण पदों पर lateralentry के जरिए भर्ती पर खुलेआम शेड्यूल कास्ट, शेड्यूल ट्राइब और ओबीसी वर्ग का आरक्षण छीना जा रहा है। मैंने हमेशा कहा है कि टॉप ब्यूरोक्रेसी समेत देश के सभी शीर्ष पदों पर वंचितों का प्रतिनिधित्व नहीं है। उसे सुधारने के बजाय lateralentry के जरिए उन्हें शीर्ष पदों से और दूर किया जा रहा है। ये यूपीएससी की तैयारी कर रहे प्रतिभाशाली युवाओं के हक पर डाका और वंचितों के आरक्षण समेत सामाजिक न्याय की परिकल्पना पर चोट है। और यहां पर राहुल गांधी जिक्र करते हैं माधवी बुच और गौतम अडानी का। वो क्या कहते हैं आपके स्क्रीन पर? चंद कॉर्पोरेट्स के प्रतिनिधि निर्णायक सरकारी पदों पर बैठकर क्या कारनामा करेंगे, इसका ज्वलंत उदाहरण सेबी है, जहां निजी क्षेत्र से आने वालों को पहली बार चेयरपर्सन बनाया गया। प्रशासनिक ढांचे और सामाजिक न्याय दोनों को चोट पहुंचाने वाले इस देश विरोधी कदम का इंडिया मजबूती से विरोध करता है। आईएएस का निजीकरण आरक्षण खत्म करने की मोदी की गारंटी है।
अब होता क्या है दोस्तों, जैसे ही राहुल गांधी इस पर अपनी आपत्ति जतलाते हैं, जैसे ही सहयोगी दल इस बात की ओर इशारा करते हैं कि इसका फायदा राहुल गांधी को मिल जाएगा, अब एनडीटीवी में खबर आती है कि प्रधानमंत्री ने खत लिखा है, इस फैसले को वापस लिया जाए, यानी कि lateral entry पर जो सरकार ने विज्ञापन दिया था शनिवार को, अब उस विज्ञापन को वो लोग वापस ले रहे हैं। आपके सामने दोस्तों यह है एनडीटीवी की खबर। प्रधानमंत्री के निर्देश पर डीओपीटी मंत्री ने यूपीएससी अध्यक्ष को lateral entry रद्द करने के लिए लिखा पत्र। खबर क्या कहती है दोस्तों आपके स्क्रीन पर। यूपीएससी के जरिए lateral entry पर इस कदर विवाद छिड़ा कि सरकार ने इसके विज्ञापन पर रोक लगा दी है। केंद्र सरकार ने मंगलवार को उस विज्ञापन पर रोक लगा दी जिसे उन्होंने ज्वाइंट सेक्रेटरी और डायरेक्टर पद पर भर्ती के लिए शनिवार को जारी किया था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के निर्देश पर डीओपीटी मंत्री ने यूपीएससी अध्यक्ष को lateral entry रद्द करने के लिए पत्र लिखा है। यानी कि एनडीटीवी यह कह रहा है कि lateral entry के विज्ञापन पर प्रधानमंत्री के निर्देश पर रोक लगाई गई है। यानी कि अडानी का न्यूज चैनल यहां पर भी क्रेडिट प्रधानमंत्री को देना चाहता है। बड़ा सवाल यह कि जब यह lateral entry को लेकर विज्ञापन आया था तो आखिर सूचना और प्रसारण मंत्री इतने उग्र होकर कांग्रेस पर हमला क्यों बोल रहे थे? यह क्यों हो रहा है दोस्तों, इस पर गौर कीजिएगा। अगर भारतीय जनता पार्टी के पास 300 सीटें होती ना तो मजाल है कि वो ऐसा कदम उठाती, सवाल ही नहीं पैदा होता। याद कीजिएगा दोस्तों, हाल ही में उन्होंने एक बिल को, वक्फ बोर्ड वाले बिल को जेपीसी में भेज दिया था, यानी कि उस पर विचार होगा। आपको याद होगा कृषि के 3 काले कानून लाए गए थे, उस पर कोई चर्चा नहीं की गई। मगर अब lateral entry के मुद्दे पर राहुल गांधी ने जो प्रहार किया, सहयोगी दलों ने जो प्रहार किया, सरकार यानी भाजपा उसके सामने झुक रही है। और यह सब इसलिए कि अब ये लोग बहुमत से 30 सीटें दूर हैं, 240 पर हैं। 240 की कमजोरी यह है और 99 सीटों की ताकत भी यही सरकार का फैसला है जो कि आप एनडीटीवी पर देख रहे हैं।
बधाई हो, एक बार फिर से संविधान की जीत हुई है। संविधान में निहित आरक्षण की, संविधान में निहित सामाजिक न्याय की जीत हुई है। lateral entry मतलब सीधी भर्ती पर रोक लगाई गई है। जो विज्ञापन आया था जिसमें 45 जॉब्स बिना आरक्षण के भर्ती की जा रही थी lateral entry के माध्यम से, अब वो विज्ञापन रद्द किया जाएगा। वो फैसला वापस लेना पड़ा मजबूर होकर नरेंद्र मोदी की सरकार को। याद रहे, इस फैसले ने आरक्षण को ताक पर रखा था। दलितों, वंचितों, शोषितों, आदिवासियों, पिछड़ों के हक को मारने वाला फैसला था ये, और इसका पुरजोर विरोध राहुल गांधी ने किया था। इसके खिलाफ आवाज खड़गे जी ने उठाई थी, पूरे इंडिया गठबंधन ने इसके खिलाफ पुरजोर विरोध किया था, क्योंकि यह संविधान में निहित आरक्षण पर एक बड़ा प्रहार था।
नरेंद्र मोदी जी, क्रेडिट लेने की बिल्कुल भी कोशिश मत करिएगा, क्योंकि ये साजिश, ये फैसला आपकी नाक के नीचे लिया गया था, आप, ये पूरा षड्यंत्र आपकी नाक के नीचे गठित हुआ था, तो आप क्रेडिट लेने की कोशिश मत करिए। और एक बात याद रखिए कि जब जब आप संविधान के खिलाफ, आरक्षण के खिलाफ, दलितों, पिछड़ों, आदिवासियों के हक के खिलाफ कोई फैसला लेंगे तो अपने सामने समूचे विपक्ष को, राहुल गांधी को पाएंगे। एक बात और कहना चाहती हूं, अब आदत डाल लीजिए, आपके हर गलत फैसले को हम वापस कराकर ही मानेंगे, फिर वो चाहे वक्फ बोर्ड का फैसला हो, वो ब्रॉडकास्टर्स बिल हो, या अब ये जो आपने असंवैधानिक तरीके से नौकरी बांटने की सोची थी आरक्षण को खत्म करने की साजिश रचकर। एक बात तो सच है, झुकती है दुनिया, झुकाने वाला चाहिए। और जब सामाजिक न्याय के ध्वजवाहक खुद राहुल गांधी और खुद इंडिया ब्लॉक उठ खड़ा हो आपके आरक्षण खत्म करने की साजिश के खिलाफ, तो फैसला तो वापस आपको लेना ही था।
दोस्तों, दिक्कत क्या है मैं आपको बताता हूं। एक तरफ lateralentry के जरिए यह विज्ञापन सामने उभर कर आता है जिसमें साफ तौर पर दिख रहा है कि किस तरह से आरक्षण की अनदेखी की गई है। क्योंकि मैं आपसे बार-बार यह बात कहता रहा हूं कि जब भी आप ब्यूरोक्रेट्स में भर्ती करते हैं तो आपको 13 पॉइंट रोस्टर का अनुसरण करना पड़ता है। सरल शब्दों में कहा जाए कि जिनका जितना कोटा है, OBCs, schedule caste, schedule tribe, उस हिसाब से भर्तियों में lateralentries में उन्हें जगह मिलनी चाहिए। मगर सरकारी विज्ञापन में इसका कहीं पर भी कोई जिक्र नहीं है। इसीलिए केसी त्यागी नर्वस हैं, इसीलिए यहां पर प्रहार कर रहे हैं चिराग पासवान कि हम इसे बर्दाश्त नहीं करेंगे, यह पिछड़ों पर हमला है। लगातार ये बातें की जा रही हैं। और इसी दौर में आता है 69,000 शिक्षकों की भर्ती का विवाद। आप में से जो लोग इस मुद्दे से परिचित नहीं है, मैं आपको बतलाना चाहूंगा कि इलाहाबाद हाईकोर्ट का फैसला आया था जिसमें उन्होंने 69,000 शिक्षकों की भर्ती को निरस्त यानी रद्द कर दिया था। क्यों? क्योंकि इलाहाबाद हाईकोर्ट को लगता है कि आरक्षण के प्रावधानों का अनुसरण नहीं हुआ। और वो कैसे दोस्तों? वो ऐसे, BJP सरकार ने ओबीसी, शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब को भर्ती दे दी आरक्षित कोटे में, बावजूद इसके क्योंकि उनका जो कट ऑफ था वो अनारक्षित वर्ग से ऊपर था या कट ऑफ उससे आगे था। कायदे से उन्हें अनरिजर्व्ड कैटेगरी में नौकरी मिलनी चाहिए थी, मगर ऐसा हुआ नहीं। सरकार को लगा कि भाई OBC, schedule caste, schedule tribe बेशक अनरिजर्व कैटेगरी से ज्यादा नंबर पा रहे हैं, मगर हम इन्हें रिजर्वेशन में ही डाल देते हैं। इस बात का विरोध किया जा रहा था। और फिर अखिलेश भी इस मुद्दे पर उग्र हुए थे। उन्होंने कहा था कि वंचितों और दलितों का हक नहीं मारने दिया जाएगा। सुनिए उन्होंने किस तरह से प्रहार बोला था।
मुझे उम्मीद है जो बच्चों की मांग है उनके साथ नाइंसाफी नहीं होगी, उनको हक मिलेगा। जो उनकी आरक्षण की लड़ाई थी, जो भेदभाव का सूची बनाई थी सरकार ने, हमें उम्मीद है कि उन बच्चों को न्याय मिलेगा। उन बच्चों ने बहुत लंबा संघर्ष किया है। शायद इतना बड़ा आंदोलन, इतने लंबे समय तक आंदोलन किसी ने नहीं किया होगा जितना उनहत्तर हजार वाले शिक्षक भर्ती वालों ने किया है। उन्हें कहाँ नहीं परेशान होना पड़ा। त्योहार रहे होंगे तो वो लखनऊ में धरने पे बैठे थे। कई त्योहारों पे उन्हें अपमानित करने का काम किया गया। मुख्यमंत्री आवास गए अपनी बात को कहने के लिए, उन्हें अपमानित होना पड़ा। मंत्रियों के यहाँ गए, वहाँ अपमानित होना पड़ा। हम लोगों से जितने भी पॉलिटिकल लीडर्स हैं, सबसे अलग-अलग समय पे अलग-अलग ग्रुप मिला है। आज उन्हें न्याय मिला है। हमें उम्मीद है कि सरकार उनका न्याय देगी, उनके साथ नाइंसाफी नहीं करेगी और सरकार ये भी आगे ध्यान रखेगी कि इस तरह का भेदभाव किसी के साथ नहीं हो।
भारतीय जनता पार्टी के पास इन सवालों का जवाब नहीं है। वो पिछली सरकारों पर दोष मढ़ रही है। आपके स्क्रीन पर ये हैं देश के सूचना और प्रसारण मंत्री और रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव। इनका यह ताजा बयान आया है lateralentry पर। अंग्रेजी में बयान है, इसका अनुवाद कुछ इस तरह से है। उन्होंने कहा कि ये जो lateralentry है ये कांग्रेस की सोच का परिणाम है। 2005 में यह सब शुरू हुआ था और उस व्यवस्था के अध्यक्ष थे कांग्रेस के नेता वीरप्पा मोइली। अब आज मैं अश्विनी वैष्णव से एक सवाल पूछना चाहता हूँ। उसे 2005 को 19 साल हो गए हैं। सबसे बड़ी बात, खुद भारतीय जनता पार्टी सत्ता में 10 सालों से है और अब वो 11वें साल में है, मगर अब भी वो पिछली सरकारों पर दोष मढ़ेगी। अश्विनी वैष्णव को इन सवालों के जवाब देने चाहिए कि lateralentry के मुद्दे पर जो आपका विज्ञापन आता है 45 नौकरशाहों के बारे में, 10 जॉइंट सेक्रेटरी और 35 डेप्यूटी सेक्रेटरी, क्या उसमें आरक्षण के नियमों का पालन हुआ? और अगर नहीं हुआ तो क्या इसका भी दोष आप वीरप्पा मोइली या पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह पर मढ़ेंगे? कहीं ना कहीं यह बात बार-बार प्रमाणित हो रही है कि आरक्षण को लेकर भारतीय जनता पार्टी के इकोसिस्टम में एक बहुत बड़ी दिक्कत है। बेशक lateralentry की जमीन जो है 2005 में तैयार की गई होगी, मगर सही मायनों में उसका पालन पिछले 10 सालों से हो रहा है। वरना सीधा सा सवाल, सेबी का प्रमुख हमेशा एक ब्यूरोक्रेट होता है, एक सिविल सर्वेंट होता है, आईएएस या आईआरएस होता है। माधवी बुच वो कैसे बन गई सेबी प्रमुख? नतीजा कई मामलों में कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट। नतीजा माधवी पुरी बुच और उनके पति के गौतम अडानी के साथ ताल्लुकात। नतीजा माधवी पुरी बुच पर आरोप कि उन्होंने अपने पति की कंपनी ब्लैकस्टोन को फायदा पहुँचाया।
और यह कब हुआ? जब यह सरकार lateralentry के जरिए अपने पसंदीदा लोगों को नौकरशाही में जगह दे रही है, अहम पदों में जगह दे रही है। मुद्दा सिर्फ lateralentry का नहीं है दोस्तों। मुझे इस बात को लेकर कोई प्रॉब्लम नहीं है कि अगर कोई व्यक्ति किसी फील्ड का एक्सपर्ट है तो आप उन्हें जगह दें। दिक्कत यह है जब उन पदों पर भारतीय जनता पार्टी की विचारधारा से इत्तेफाक रखने वाले या आरएसएस की पृष्ठभूमि वाले लोगों को बिठाया जाता है, दिक्कत वो है। यहां पर टैलेंट की कोई बात नहीं है। अगर टैलेंट के हिसाब से BJP ये सब कर रही होती तो बात समझ आती, मगर यहां पर ना कोई टैलेंट की बात है और साथ ही साथ आरक्षण के नियमों की भी अनदेखी की जा रही है। मेरा सीधा सवाल अश्विनी वैष्णव से, 13 पॉइंट रोस्टर का अनुसरण क्यों नहीं किया गया 45 नौकरशाहों को लेकर जो विज्ञापन सामने आया है? क्या वजह है कि आपके अपने सहयोगी दल, चाहे चिराग पासवान हो चाहे जनता दल यूनाइटेड हो, वो आपके इस फैसले का विरोध कर रहे हैं? यह सवाल तो किया जाएगा ना। और सबसे बड़ी बात, इस मुद्दे पर राहुल गांधी भी उग्र हैं और अखिलेश यादव भी उग्र। इन सवालों का जवाब इस वक्त भारतीय जनता पार्टी के पास बिल्कुल भी नहीं है। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।